प्रियंका गांधी कुछ कह रही है उन्हें सुनते हैं जो छोटे दुकानदार हैं पुनकर हैं छोटे व्यापारी हैं उनकी मदद के लिए सरकार कुछ करें एक वित्तिया पैकेज दे जिससे कर्ज नहों उन पर जिससे उनके हाथों में भी पैसा आए ताकि वे इन मुश्किल समय में अपना खुजारा कर पाएं देखिए मैं खास एक आग्रेख करना चाहती हूं सब राजनीतिक पार्टियों को लेकिन महत्वपून तरे से भजप्पा के नेता हो राजनीती बंद करिए ये राजनीती का समय नहीं है ये वो समय है जो जब पूरा देश इकठा होना चाहिए जब हर राजनीतिक पार्ट के जो डिफ्रेंसिज हैं उनको दूर करके हम सब को एकठा होकर लोगों की मदद करनी है जब यूपी में ये सब बस का हुआ ठीक है आपने हमारी हजार बसों को नकार दिया कोई बात नहीं हमने तो कहा भी था कि आप अपने बैनर स्टिकर लगा लेजिए हमें उसे कोई इ इलान किया कि हम इनको चलाएंगे लेकिन आज तक ये सिर्फ कागज पे चल रही है सडकों पर आपने उतारा नहीं है इसी तरह से महराश्च की सरकार को देखिए महामारी का एक बहुत भयंकर रूप है महराश्च में उससे सरकार लड़ रही है और आप सहयोग देने के सब के उपर इस देश की जनता का कर्ज है आप रिणी है हम रिणी है हमारे हर दुख में हर सुख में जनता ने हमारा साथ दिया आपका भी दिया आपकी विजय में आपका जैजेकार किया हमारी पराजय में हमारे साथ खड़े रहे अपनी उदार्ता से हमेशा इस देश की पहले ने सुन्माव जनता ने हमारा साथ टिया है। आज इस देश की जनता दुखी है, तरस्त है, तडप रही है। एक बेटा खुद बैल बनकर बैल गाड़ी में अपने परिवार को बिठा कर चल रहा है। एक बेटी अपने पिता को साइकल पे बिठा कर छे-सो किलोमीटर साइकल चला रही अपने गाहों पर श्रमिक ट्रेनों में मजदूरों की लाशे पड़ी है एक बच्चे का दम अपने पिता की गोद में तूट रहा है एक मा की लाश रेलवे के प्लाटफॉर्म पर पड़ी है उसका बच्चा उसे जगाने की कोशिश कर रहा है इस देश की ए एक-एक मा इस द्रिश्य को देख रही है एक-एक मा उस मा के दिल के साथ जुड़ी हुई है एक-एक मा रो रही है हमारी भारत माता रो रही है और आप मौन हैं आप कुछ नहीं कह रहे हैं आप आगे नहीं आ रहे हैं सहायता नहीं कर रहे हैं यह कोई राजनियतिक मांग है जो हम उठा रहे हैं यह मानवियता के अधार पर मांग है हम आप से अग रह कर रहे हैं कि राजनीती छोड़िए जिस जनता ने हम सब को बनाया है जिस जनता ने आप में विश्वास रखा है जिसने आपको बनाया है आपका साथ दिया है अब यह समय है कि हम सब आप इस जन खड़े रहें। जो सबसे जादा जरूरत मंद हैं, जो सबसे जादा तड़प रहे हैं, जो सबसे जादा दुखी हैं, उनके साथ आप खड़े रहें। खड़े हैं, आपने आवाज बार बार उठाई हैं, हम लड़ते रहेंगे, वह लड़ते रहेंगे, ये हमारा करतव्य है, हमारा करतव्य यह है कि हम सब के लिए अपनी आवाज उठाएं और न्याएं मांगें। तो मैं आप सब को बहुत भलत धन्यवाद देना चाहती को भी बताऊं कि हमने पिछले डेर महीने में आप अपने साधनों से पूरी तरह से अपनी कोशिश से आपने आज तक 90 लाख लोगों की मदद की है और आप करते रहें इसलिए मैं आप सब को धन्यवाद देना चाहती हूं और जो भी देख रहे हैं मैं आप से आगरे करती हू ताकि न्याय मिले ताकि जो दुखी है जो त्रस्थ है जो परिशान है हम उनकी मदद कर पाएं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद चैहन तो प्रियंका गांधी को अभी आप सुन रहे थे उन्होंने कहा कि राजनीती करने का ये वक्त नहीं है हम सभी को साथ मिलकर किसान की और मजदूरों की मदद करनी चाहिए